Hello friends, monututorialsacademy में आपका स्वागत है। कमेंट्स में मुझे लिखकर बताया था कि ये topic किसी को पढ़ना है, erythroblastosis fetalis. सो मैं आज <clears throat> यही topic पढ़ाऊंगी, erythroblastosis fetalis. So friends, video को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट ज़रूर करके बताइएगा। अगर आपको कोई topic समझ में नहीं आता या फिर समझना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में लिख के बताइए, फिर मैं आपको वो topic समझा दूंगी। एंड आपको आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी अपडेशन आएगी वीडियो की वो आपको मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, ये क्या होता है erythroblastosis fetalis? इरिथ्रोब्लास्ट क्या होता है? इरिथ्रो हमारा रेड ब्लड सेल्स और ब्लास्ट हो या it means क्या होता है उसका ब्लास्ट हो जाना, it means वो टूट जाना, एक तरह से फट जाना। फिटालियासिस, फिटाल फीटल, फीटल कौन होते हैं? फीटल होते हैं बेबीज होती हैं, बेबीज। That means इसमें क्या होगा, एक फादर है एक मदर है। मदर जो है वो RH नेगेटिव है, ओके, और जो फादर है वो RH पॉजिटिव है। मे बी इन दोनों का जो बेबी होगा वो क्या होगा, RH पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। अब हम देखते हैं। सपोज <clears throat> हमने मदर का लिया small R small R, father का लिया कैपिटल आर स्मॉल आर। अब दोनों में क्या क्रॉस रिएक्शन करवाएंगे। तो क्रॉस रिएक्शन करवाने के बाद क्या होता है, दो पॉजिटिव होते हैं RH और दो नेगेटिव RH, ओके। अब हमने दो स्मॉल आर मदर के लिए पॉजिटिव जो हमने पहले भी लिए थे, लेकिन फादर का हमने वन आर वो कैपिटल लिया था और एक स्मॉल लिया था आर, लेकिन इसमें हमने दोनों में कैपिटल लिया है। तो इस <clears throat> जो क्रॉस रिएक्शन होगी उसमें क्या होगा, सारे RH पॉजिटिव आएंगे, एक भी RH नेगेटिव बेबी नहीं होगा, ओके। तो इसका मतलब क्या है, जो मैंने आपको चार्ट बताया अभी, इसका मतलब क्या है, mother is RH negative and father is RH positive, तो foetus is RH positive. How? मैंने अभी आपको चार्ट में बताया कि RH negative mother small R R लिया हमने और RH पॉजिटिव फादर हमने कैपिटल आर आर लिया। जब दोनों में क्रॉस रिएक्शन करवाया तो बेबी का RH क्या हुआ, RH positive. It that means अगर मदर का ब्लड ग्रुप नेगेटिव है और फादर का ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है तो जो बेबी बर्थ होगा उसका RH क्या होगा, positive, okay. During delivery, RBCs of fetus with RH antigen on the surface enters mother circulation. अब क्या होगा, अगर बेबी आर एच पॉजिटिव है तो जब मदर की डिलीवरी का टाइम आएगा, क्योंकि मदर आर एच नेगेटिव है, अगर मदर के डिलीवरी का टाइम आता है तो क्या होगा, जो बेबी का जो पॉजिटिव ब्लड होगा वो मदर के नेगेटिव ब्लड में एंटर होगा, जिसकी वजह से क्या हो सकता है, रिएक्शन हो सकती है और मदर की डेथ भी हो सकती है। ठीक है, तो <clears throat> ड्यूरिंग डिलीवरी क्या होता है, जो फीटर, फीटस जो बेबी है उसकी आरबीसीज का जो एंटीजन, सरफेस एंटीजन होता है वो मदर में, मदर के सर्कुलेशन में आ जाता है। <clears throat> फ्रेंड्स, आपने देखा होगा जब किसी को हम ब्लड डोनेशन करते हैं, किसी इमरजेंसी केस में किसी का ब्लड बहुत ज़्यादा फ्लो हो गया है, या फिर किसी एक्सीडेंट केस में, या फिर किसी इमरजेंसी केस में किसी को ब्लड डोनेट करते हैं, तो हम पहले ये पता करते हैं कि उस, उस बंदे का जो ब्लड दे रहा है उसका क्या ग्रुप है, ब्लड ग्रुप, और जो ले रहा है, जो पेशेंट है, उसका ब्लड ग्रुप क्या है। दोनों का ब्लड ग्रुप अगर मैच होता है तभी ब्लड ट्रांसफ्यूज़ करते हैं, वरना ब्लड ट्रांसफ्यूज़ नहीं होता। क्यों? क्योंकि अगर हम पॉजिटिव ब्लड वाले को नेगेटिव ब्लड दे देते हैं तो पेशेंट की जान जा सकती है, क्योंकि जो एंटीजन पॉजिटिव के पास है वो एंटीजन नेगेटिव के पास नहीं है। ठीक है, दोनों अलग-अलग होते हैं। जो हमारा ओ पॉजिटिव है वो तो यूनिवर्सल डोनर है, वो तो किसी को भी दे सकता है। <coughs> सॉरी, अब क्या है, mother's immune system is exposed to RH antigen and there is activation of B cell which starts produ- producing memory cells and plasma cells. Plasma cells produce antibodies specific of RH antigen. अब क्या होगा फ्रेंड्स, जो मदर का इम्यून सिस्टम है, हमारा इम्यून सिस्टम होता है जब हमारे बॉडीज में फॉरेन बॉडीज, फॉरेन कोई चीज़ एंटर कर जाती है, लाइक <clears throat> आपने देखा होगा जब हमारी बॉडी में कोई फॉरेन पार्टिकल्स एंटर कर जाते हैं तो हमारी बॉडी का जो एक्टिव सेल है, बी सेल है, या फिर हम कह सकते हैं वाइट ब्लड सेल्स होती हैं जो एक्टिव हो जाती हैं और उससे लड़ने में हमारी हेल्प करती हैं, यानी बीमारी जो होती है उससे लड़ने में हमारी हेल्प करती है। वैसे ही जो मदर का इम्यून सिस्टम है वो एक्टिवेशन कर देता है बीटा सेल को, जो क्या करता है, स्टार्ट करता है मेमोरी सेल को बनाने के लिए और प्लाज्मा सेल को। फिर ये memory cell plasma cells produce करते हैं एंटीबॉडीज जो एंटीजेंस को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। Okay, so these antibodies destroy fetus RBCs carrying RH antigen. जो फीटस का आरबीसी मदर के सर्कुलेशन में आ रहा है उसे बी सेल क्या कर देते हैं, जो एंटीजन प्रोड्यूस कर रहा है उसे डिस्ट्रॉय कर देते हैं एंटीबॉडीज को। ओके, सो फ्रेंड्स एक चार्ट है, आप देख लीजिए।
फीटस आरबीसी, ये शॉर्ट फॉर्म का चार्ट है, आपको जल्दी समझ में आ जाएगा, आप एक बार चेक कर लीजिए। Fetus RBC with RH antigen, जो फीटस का आरबीसी होगा वो RH एंटीजन के साथ होगा, ठीक है, उसके साथ होगा आरबीसी के ऊपर RH एंटीजन वहाँ पे प्रेजेंट होगा। एंड then क्या होगा, बीटा सेल होगा मदर का, ओके, मदर का बीटा सेल और फीटस का RH एंटीजन। ये क्या करेंगे, अगर ये दोनों मिक्स हो जाते हैं तो activation of B cell, B cell क्या होगा, एक्टिव हो जाएगा। ये क्या बनाएगा, प्लाज्मा सेल और मेमोरी सेल बनाएगा। Okay, production of antibodies specific of RH antigen. अब क्या होगा, यहाँ पर RH एंटीजन के अगेंस्ट, सॉरी एंटी, जो प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज है RH एंटीजन के प्रोडक्शन होगा and destructions of fetal RBCs in mother's circulation and mother gets protection. इसमें क्या होगा, हम मदर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं फीटस आरबीसी से। Okay, during second pregnancy mother again carries RH positive fetus. अगर मदर का पहला बेबी RH पॉजिटिव है एंड then उसके सेकेंड डिलीवरी में भी उसका बेबी जो है RH पॉजिटिव है, so during delivery mother's mammary cells enters fetal circulation. और अब क्या होगा, ड्यूरिंग डिलीवरी, डिलीवरी के पहले जब डिलीव जब उस दौरान जब डिलीवरी हो रही होगी उस दौरान क्या होगा, जो मदर का जो मेमोरी सेल बन गया है वो फीटस के अंदर एंटर कर जाएगा उसके सर्कुलेशन में। These memory cells get exposure to RH antigen present on fetus RBCs. अब जो मेमोरी सेल मदर के अंदर बन गई है वो एक्सपोज हो जाएगी किसके, फीटस के अंदर। ओके, जो जिसके अंदर क्या प्रेजेंट है, RH एंटीजन। तो ये मेमोरी सेल क्या करती हैं, एंटीबॉडीज बनाती हैं और एंटीजन को डिस्ट्रॉय कर देती हैं। अगर मदर का एंटीबॉडी बेबी के एंटीजन को डिस्ट्रॉय करेगी तो क्या बेबी सरवाइव कर पाएगा? नहीं। क्यों? देखिए, memory cells produce anti RH antibodies which start destroying fetus RBCs. अब ये क्या करेगा, जो मेमोरी सेल है मदर के अंदर वो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करेगा। एंटीबॉडीज क्या करेगा, डिस्ट्रॉय करेगा फीटस की आरबीसीज को। अगर फीटस की आरबीसीज ही डिस्ट्रॉय हो जाएँगी तो बेबी कहाँ से सर्वाइव करेगा, वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा।
इसे कहते हैं haemolytic anaemia occurs in babies. अब क्या होगा, अब आरबीसीज कम हो जाएंगी, आरबीसीज डिस्ट्रॉय हो रही हैं फीटस बेबी के अंदर, तो आरबीसीज कम हो जाएंगी, उसे क्या हो जाएगा, हीमोलाइटिक एनीमिया हो जाएगा, और जिसकी वजह से क्या होगा, उसे जॉन्डिस भी हो जाएगा, और that leads to the death of babies, और बेबी की डेथ भी हो सकती है। This is termed as erythroblastosis fetalis. RBC की आरबीसीज का टूटना इन बेबीज के अंदर, that is called erythroblastosis fetalis. इसका सीधा सा मतलब ये है कि अगर मदर RH नेगेटिव है, बेबी आर एच पॉजिटिव है, ओके, तो जो मदर के अंदर एंटीबॉडीज हैं वो क्या करेंगी, बीटा सेल जब एक्टिव होगा तो मेमोरी सेल और प्लाज्मा सेल बनेगी। मेमोरी सेल प्लाज्मा सेल किसको एक्टिव करते हैं, एंटीबॉडीज़ को। जो मदर के अंदर मेमोरी सेल के रूप में एंटीबॉडीज़ हैं, जो क्या करेंगी, दूसरों से एंटीजन से उसको बचाएंगी, दूसरे एंटीजन से। मतलब अगर मदर के पास नेगेटिव वाला एंटीजन है तो वो नेगेटिव वाले एंटीजन से ही उसको, मतलब उससे नहीं बचाएगी, मतलब पॉजिटिव वाले से बचा कर रखेगी वो मेमोरी सेल, समझिए आप, वो नेग पॉजिटिव वाले से बचा कर रखेगी ताकि पॉजिटिव वाला नेगेटिव वाले में एंटर ना कर सके। तो वो एंटीबॉडी क्या करेगी, उस एंटीजन को डिस्ट्रॉय कर देगी जो मदर के अंदर एंटर करने वाली है, ठीक है। तो डिलीवरी के टाइम पर क्या होता है, जो बेबी के सर्कुलेशन में आरबीसी है वो मदर के अंदर एंटर करती है, तो उस टाइम पे क्या होता है, वो एंटीबॉडीज जाकर उस एंटीजन को डिस्ट्रॉय कर देती है। तो वो जो एंटीजन डिस्ट्रॉय हो रहा है वो किसके अंदर प्रेजेंट है, बेबी के अंदर। अब बेबी की जब आरबीसीज ही डिस्ट्रॉय हो रही हैं तो बेबी को हीमोलाइटिक एनीमिया होगा, जिसके अंदर उसको आरबीसीज की कमी हो जाएगी, प्लस में उसे जॉन्डिस हो जाएगा। अगर बेबी को एनीमिया हो गया, जॉन्डिस हो गया, तो उसके बचने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे और क्या होगा, उसकी वहीं डेथ हो जाएगी। तो इस कंडीशन को हम कहते हैं erythroblastosis fetalis. तो इसका एक और छोटा सा चार्ट है जो मैं आपको बताती हूँ अभी। पहले मेमोरी सेल ऑफ मदर और फीटस आरबीसीज। मदर की मेमोरी सेल एक्टिव हुई, फीटस की RBCs during delivery. Activation of memory cell, memory cell की एक्टिवेशन किसके अंदर हुई, मदर के अंदर। Production of anti RH antibodies, ठीक है, मदर के अंदर RH एंटीबॉडीज प्रोडक्शन हुआ and clearance of fetal RBCs. Clearance का मतलब यहाँ पे क्या है, डिस्ट्रॉइंग। मदर के अंदर एंटीबॉडीज बन गई हैं तो वो क्या करेंगी, एंटीजन को डिस्ट्रॉय करेंगी, यानी किसके एंटीजन को, बेबी के एंटीजन को जो उसके आरबीसीज पे प्रेजेंट है उसको। और erythroblastosis fetalis हम कहते हैं इस कंडीशन को। ओके, तो फ्रेंड्स इससे बचने का, इसे रोकने का एक solution है। सो, मैं आपको solution बताती हूँ वो क्या solution है। सो, इसका solution ये है, RhoGAM antibodies are given to the mother within 48 hours of first delivery. First delivery की 48 आवर्स पहले मदर को एक रोगम एंटीबॉडी नाम, रोगम नाम का एक एंटीबॉडी उनकी बॉडी में इंजेक्ट किया जाता है। ओके, ये क्या करता है, ब्लॉक कर देता है बीटा सेल एक्टिवेशन को। Okay, and hence memory cell and not produce, so there is no complications in second delivery. Friends इसमें क्या हुआ, रोगम एंटीबॉडी क्या करेगा, बी सेल को एक्टिवेशन नहीं करने देगा, ब्लॉक कर देगा। जब बीटा सेल ही एक्टिव नहीं होगा तो मदर के अंदर ना मेमोरी सेल बनेगी, ना प्लाज्मा सेल बनेगी, ना एंटीबॉडीज बनेंगी जो बेबी के एंटीजन को डिस्ट्रॉय करेगा। तो हमने उसी पॉइंट को कट कर दिया जो मेमोरी सेल बना रहा था और एंटीबॉडीज बना रहा था, जो बेबी के एंटीजन को डिस्ट्रॉय कर रहा था। ठीक है, उस स्टेप को ही हमने कट कर दिया। तो जो रोगम एंटीबॉडीज है वो 48 आवर्स पहले इंजेक्ट किया जाता है डिलीवरी के, ताकि बीटा सेल एक्टिव ना हो और सेकेंड डिलीवरी में भी कोई कॉम्प्लिकेशंस ना आए। ओके फ्रेंड्स, हमारा ये topic आज यहीं तक था, erythroblastosis fetalis. नेक्स्ट topic मैं आपको पढ़ाऊंगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा कमेंट में कि आपको erythroblastosis fetalis के अंदर क्या समझ नहीं आया, मैं इसे आपको और एक्सप्लेन कर सकती हूँ। ओके सो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कर जरूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और भी मेडिकल्स के बच्चे इसे पढ़ सके। और जो जो topic आप मुझसे समझना चाहते हैं प्लीज़ मुझे भेजिए कमेंट करके। Okay, thank you friends.